So what's up guys, welcome back to the channel with the
With the same energy and the same intensity.
guys आज की वीडियो पे हम बात करने वाले हैं PMPL South Asia season four fall split के बारे में। तो गाइस आप सभी को पता है कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट है। अगर आपको ग्लोबल टूर्नामेंट खेलना है या फिर आपको pubg mobile स्पोर्ट का बिगेस्ट टूर्नामेंट खेलना है पीएमजीसी, उसके लिए आपको यहाँ पर क्वालिफाई करना और अच्छा परफॉर्म करना कितना ज्यादा जरूरी है। तो आज की वीडियो पे हम इसकी इन्वाइटेड टीम्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो जैसे कि आप सभी को याद होगा, इन रिसेंट में मैंने आपको यहाँ पे इसके इन्वाइटेड टीम्स के बारे में कुछ बहुत बड़े हिंट्स दिए थे। तो गाइस इसी वीडियो को आगे हम कंटिन्यू करने वाले हैं। जैसे कि आप सभी को पता है आफ्टर काफी सारे चेंजेस हुए हमारे PMNC हुए, जहां से हमको अपनी चैंपियन टीम मिल चुकी है कंफर्म। इसके बाद हमारे pmco चल रहे हैं और काफी लोगों के डाउट है कि यहाँ पर pmco से कितनी टीम जो है क्वालिफाई होएगी आगे हमारे आपकी PMPL सीजन 4 के लिए। तो गाइज इन सभी चीजों के बारे में बात करने वाले हैं। काफी आप लोगों के डाउट आ रहे हैं, जैसे आप अपनी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं। तो गाइज here it is, मैं आ चुका हूं आपके सामने वीडियो लेके। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और इस बार हम वीडियो पे एम टारगेट रखते हैं थाउजेंड लाइक का। कभी हमारे पूरे तो होते नहीं, क्या पता इस बार हो जाए। गाइस तो सबसे बड़ा हिंट या लीक निकल कर आ रहा था कि हमारी जो PMPL सीजन 4 है इसमें PMPL SEASON 3 का जो आप सभी को पता है रिसेंट में स्प्रिंग स्प्लिट हुआ था, वहां से Top 12 में आएगी PMPL फाइनल से। तो गाइस here it is, जो आपकी टीम्स है PMPL फाइनल से अगर बात करें इसमें 7 नेपालीज टीम है, अगर बात करें 2 मंगोलियन टीम है, इसके बाद एक Bangladesh रीजन की टीम है, बाकी 2 पाकिस्तान रीजन की टीम है। लेकिन अगर बात करें यहाँ पे एक बहुत बड़ा चेंज आपको देखने को मिलेगा पाकिस्तान रीजन के स्लॉट से, वो है स्टॉलवर्ट फ्लैक्स। क्योंकि अगर पहले बात करें स्टॉलवर्ट की जो थी आपकी ऑर्गेनाइजेशन, ये आपकी फ्लैक्स के साथ मर्ज थी जो आपकी पाकिस्तान रीजन में थी, लेकिन इसके बाद स्टॉलवर्ट यहाँ पर अलग हो चुकी है। अब ये स्लॉट स्टॉलवर्ट के पास है और के पास है। तो अभी आपको एक और न्यूज देनी थी कि आपको रिसेंट में पता है, मैंने बताया होगा वीडियो पे कि स्टॉल पाकिस्तान रीजन से जा चुकी है। अब ये स्टॉलवर्ट स्पोर्ट की कॉल रहने वाली कि वो अपने स्लॉट से किसको खिलाती है। आई एट नहीं खेलने वाली, ये चीज मैं पहले क्लियर कर दूं। आई एट अपना स्लॉट खुद लड़ रही है। आई एट अभी PMNC भी खेली है, आफ्टर एट आपका pmco पे भी आपको फाइनल्स में उसको इन्वाइट है। तो बाकी आप टीम्स देख सकते हो आपके स्क्रीन के सामने आ रही है। Top eight team DRS, Zeus, seven Seas, dead eye, T two K nineteen fifty two, high voltage and stalwart flex की टीम है। बाकी अगर बात करें दो और नेपाली टीम के बारे में और एक मंगोलिया टीम के बारे में, तो PN crew, carnage sport, seal sport and R three D, ये Top 12 टीम है गाइस। तो 12 स्लॉट तो हमारे यहाँ पे कंफर्म हो गए। अगर बात करें यहाँ पे 3 स्लॉट अभी हमारे PMNC से गए जो चैंपियन बन के गए South Asia रीजन से। अगर बात करें Nepal रीजन से Raw ऑफिशियल है, अगर बात करें टीम बबलू एंड इसके बाद करें वेनम लेजेंड्स, तो हमारे 15 स्लॉट अब गाइस कंफर्म हो चुके हैं, जैसा मैंने आप सभी को बताया। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं टीम्स कहां कहां से गई है। गाइस जैसा मैंने आप सभी को बताया PMPL से जो हमारी आपकी Top 12 टीम है, तो PMPL से जब हमारी Top 12 टीम चली चुकी है तो हमारी 12 टीम हो चुकी है। अगर बात करें हम यहाँ पर अपनी PMNC से, तो हमारी PMNC से जो टीम गई है वो हमारी गई है टॉप 3 टीम। अब हमारे जो 15 स्लॉट है वो हिंट के हिसाब से कंप्लीट हो चुके हैं, 15 स्लॉट हमारे कंप्लीट है। अब हमारे बचते हैं सिर्फ 5 स्लॉट। अब हमारे पास सिर्फ 5 स्लॉट बचेगा। तो 5 स्लॉट कहां से जाने वाले हैं? तो गाइस हाँ, राइटिंग को थोड़ा इग्नोर करना, लास्ट बेंचेस की राइटिंग ऐसी होती है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आपका 5 स्लॉट के लिए वो कहां से जाने वाले हैं। वो जाने वाले आपका pmco से, जैसे आप सभी को पता है हर रीजन में भी pmco चली हुई है। और एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, ट्रेंडा आई एट के प्लेयर आप सभी को पता है, तो उनसे उन्होंने लाइव क्यू एन ए में पूछा गया था pmco से कितनी टीम्स जाएगी, तो उन्होंने कहा था वहां पे 1 या 2, मतलब टॉप 1 या 2, और ये भी कहा गया अभी कंफर्म नहीं है। तो जैसे कि आप सभी को पता है pubg mobile esport last moment decision लेने में काफी ज्यादा बिलीव भी करता है हमेशा से ही। तो हमेशा से, लेकिन एक चीज हमेशा से हुई है गाइस, जब भी हमारी कोई लीग स्टेजेस होती है उसमें टॉप 20 टीम्स ही जाती है।
अगर इस बार स्लॉट्स बढ़ते हैं तो pmco के स्लॉट्स भी यहाँ पर थोड़े बढ़ने वाले, नहीं तो pmco से एक या दो टीम ही जाने वाली है, जो कि काफी सारी चीजें लग रही है। तो गाइस आपके क्या इसमें कमेंट से pmco से कौन कौन सी टीम्स यहाँ पर आपकी जो फेवरेट टीम है एक बार कमेंट करके जरूर बताना, और कौन क्वालिफाई करेगा। आपको क्या लग रहा है इस बार PMPL में जो आपकी टॉप ट्वेंटी टीम्स होगी लीग स्टेजेस में, या फिर स्लॉट्स इंक्रीज कर जाएंगे? अगर ट्वेंटी टीम्स होगी तो pmco से टॉप वन या टू टीम्स ही आपको दिखने वाली है। अगर स्लॉट्स इंक्रीज हो जाते हैं पिछले साल की तरह, अगर तीन स्लॉट तो यहाँ पे स्लॉट्स बढ़ भी सकते हैं। ये सारी pubg वाली स्पोर्ट की कॉल है, कमेंट करके जरूर बताना। अभी तक के लिए मैंने आपको सारी टीम्स बता दी है, पंद्रह टीम्स हमारी जो कंफर्म है, प्लस पांच टीम्स pmco से अभी चले हुए हैं। तो जैसे हमारे पर कंफर्मेशन आएगी आपको वीडियो मिल जाएगी। तो गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही, होप करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो को ऐसे ही लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दो। ऐसी स्पोर्ट की न्यूज जानना चाहते हो तो टिल then stay.